नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. शनिदेव हो रहे हैं वक्री और वक्री शनि पूरे 142 दिनों तक तमाम राशियों पर प्रभाव डालने वाले हैं। वैसे तो शास्त्रों की माने तो शास्त्रों में कहा गया है कि शनिदेव का वक्री होना अच्छा नहीं माना जाता, क्योंकि समाज पर दुर्भिक्ष फैलता है, प्रजाजन में रोग होता है और पीड़ाएँ झेलनी पड़ती है, इसीलिए इनका वक्री होना बहुत शुभ नहीं माना जाता। उनसे बचने के लिए क्या करेंगे? रोज शाम में ओम संग शनिचराय नमः का जप कीजिएगा कम से कम पाँच बार, और संभव हो तो पीपल के नीचे शनिवार की शाम दीपक जलाएँ या अपने घर के मुख्य दरवाजे पर ही जला लें, उससे भी उतना ही लाभ होगा। शनिवार के दिन सात्विक भोजन ग्रहण करें। तो आइए जानते हैं तेईस मई से लेकर 11 अक्टूबर तक तमाम राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा। देखिए, मेष राशि वाले को बात करते हैं सबसे पहले। तो मेष वालों दसम स्थान पे शनिदेव का वक्री हो रहे हैं। तो जीवन में दसम स्थान में जब वक्री होंगे तो बहुत सारे आपके जीवन में भाग दौड़ करवाएँगे, और जो दसवां भाव होता है वो करियर का होता है। तो शनिदेव आपके करियर में हालांकि चार चांद लगाएंगे, लेकिन इनकी उल्टी चाल जो है आपके जीवन में भाग दौड़ भी करवाएगा, यानी मेहनत से फल देंगे। पद प्रतिष्ठा प्रमोशन के योग बनेंगे, वरिष्ठ अधिकारियों का साथ मिलेगा। और इसके साथ ही जो मेष वाले हैं उनके लिए देखिए यहाँ पर वक्री होने से बहुत सारे काम में रुकावट भी आएगी, ऐसा नहीं कि सब कुछ हो जाएगा। तो अपने स्किन की परेशानी से बचना है और लापरवाही किसी भी काम में ना करें, खर्चों पर नियंत्रण रखें। वृषभ राशि, वृषभ वालों आपके नवम स्थान पे शनिदेव हो रहे हैं वक्री। ऐसे में पिता के साथ छोटे मोटे मतभेद हो सकते हैं। कार्यस्थल पर बहुत मेहनत करने के बाद आपको लाभ उतने नहीं मिलेंगे जिसके आप हकदार हैं। तो सब्र और धैर्य के साथ आपको आगे बढ़ना है। हालांकि अपनी वाणी पर थोड़ा कंट्रोल रखें, क्योंकि वाणी पर निगेटिव प्रभाव डालकर चलेंगे तो तोल मोल कर बोलिए। नवे घर में रहने से हमेशा ही शनिदेव परेशानी ही देता है, तो ऐसे में पिता या बड़े बुजुर्गों की सेवा करें तो वक्री शनि भी अच्छा फल देगा, पैतृक संपत्ति का लाभ देगा। दूसरी ओर धन, व्यापार, नौकरी के मामलों में फायदा होगा। अब बात करते हैं मिथुन राशि की। मिथुन वालों, आपके लिए ये वक्री शनि ऊपर से आपके ऊपर ढैया चल रही है, तो विशेष सावधान रहना होगा। और 23 मई को शनिदेव के वक्री होने से थोड़ी बहुत परेशानियां तो बढ़ेंगी, लेकिन जो व्यापारी हैं उनको ध्यान रखना है, अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना है, वाहन चलाने के समय बहुत सावधानी रखनी है, कहीं चोट चपेट न लग जाए, कहीं गिर न जाए, जैसी चीज़ें हो सकती है, संभल के रहें। तो अष्टम भाव में वक्री होने से स्थिति थोड़ी खराब है और इस समय ससुराल पक्ष से भी संकट दिखता है। रिश्तों में उल्टी चाल अशुभ फल देगा, खासकर वैवाहिक जीवन में विष घोलेंगे तो संभल के, जो कर्क वाले हैं।
इनके लिए शनिदेव का उल्टा चलना अच्छा प्रभाव देगा। जो व्यापारी हैं उनके लिए महत्वपूर्ण निर्णय आप ले पाएँगे और साथ ही विदेश से जुड़े हुए कोई भी प्रोजेक्ट है वो आपको मिल रहा है, विदेश से लाभ होगा, किसी महिला मित्र की वजह से फायदा होगा। और इसमें स्वास्थ्य को लेकर लापरवाही तो बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि स्वास्थ्य के ऊपर निगेटिव प्रभाव है। अब शनिदेव की उल्टी चाल चूंकि आपके राशि के सप्तम भाव में वक्री हो रहे हैं तो कई मामलों में नुकसान है। वाणी में कड़वाहट आएगी, क्रोध बढ़ेगा, विवाह में अड़चने आएंगी, स्वास्थ्य का भी ख्याल रखना है। धन के मामलों में लकी रहेंगे, लेकिन फिर भी संघर्ष जीवन में बढ़ा रहा है। सिंह राशि, देखिए जो सिंह वाले हैं उनके लिए वक्री शनि बहुत सारे उलटफेर करेंगे आपके जीवन में, क्योंकि छठे स्थान में शनिदेव वक्री होंगे। अब शत्रु विरोधी समाप्त होंगे, बीमारियों से छुटकारा मिलेगा, जीवन में तरक्की मिलने के योग बनेंगे। इसके साथ ही पुराने बीमारियों से भी छुटकारा मिलेगा, नौकरी में स्थिरता आएगी, आर्थिक मामले आपके लिए बढ़िया रहेंगे, लेकिन फिर भी जो सिंह वाले हैं उनके लिए कुछ मामलों में आपको संभल के रहना है। जैसे कि आप सही दिशा में कार्य करने की प्रेरणा आपको शनिदेव देंगे, सोच समझ कर कीजिए, जल्दबाजी में कोई भी काम मत कीजिएगा वरना परेशानी होगा। कन्या राशि, आपकी सोच को गंभीर बनाएंगे, आपका व्यक्तित्व को बढ़िया करेंगे, आप बहुत गहराई से में जाकर निर्णय लेंगे। थोड़ी बहुत भ्रम की स्थिति रहेगी, कर्मचारियों के साथ मतभेद ना हो जाए इसका ध्यान रखें। माता पिता का साथ मिलेगा, भौतिक वस्तु अपना मकान, भूमि, भवन, वाहन, प्रॉपर्टी का सुख मिलने के योग बनेंगे। और इसके साथ ही इस समय स्वास्थ्य को लेकर, रिश्तों को लेकर सावधानी रखनी है। और साथ ही पांचवें भाव में वक्री होने से संतान से शुभ समाचार मिलेगा, नौकरी व्यापार में धन आएगा। तुला राशि, ढैया चल रही है, चौथे भाव में शनिदेव की उल्टी चाल है, गाड़ी बंगला प्राप्ति हो सकता है, आप लेना चाहते हैं ले सकते हैं, इनकम बढ़ेंगे। माता पिता का स्वास्थ्य वैसे ठीक है, घर में सुख शांति रहेगी, लेकिन आपके क्रोध बढ़ेंगे, आपकी वाणी में कड़वाहट आएगी। यहाँ पर वक्री शनि जो तुला वाले हैं उनके लिए परेशानी भी है, व्यापार में छोटे मोटे नुकसान होंगे, कहीं भी पैसे इन्वेस्ट करते हैं बहुत सोच समझ कर कीजिए। और वक्री होने से माँ के साथ मतभेद ना हो जाए इसका ध्यान रखिएगा। कई तरह के झगड़े, लड़ाई, वाद विवाद में फंसने के योग हैं, संभल के रहें। वृश्चिक राशि, आपके ऊपर चूंकि ना तो साढ़े साती चल रही, ना ही ढैया चल रही है, और वक्री शनि इस समय आपके जीवन में चीज़ों को स्थिर करेंगे। कार्य की अधिकता है, लेकिन माता के साथ रिश्तों को बेहतर कीजिए। किसी मित्र की सहायता से रुके हुए काम बनेंगे, लेकिन पार्टनरशिप में कोई भी काम ना करें वरना कार्य हाथों से निकलती हुई नजर आएगी या फिर बिगड़ते हुए नजर आएंगे, ध्यान रखना है। शनिदेव की उल्टी चाल आपके लिए कुछ अच्छा भी करेंगे, जैसे कि मनचाही जगह पोस्टिंग होगी, पिता भाई का साथ मिलेगा, अपनी कार्य कुशलता के दम पर आप उपलब्धि हासिल करेंगे, धन के मामलों में आपको लाभ होगा। धनु राशि आपके ऊपर चल रही है साढ़े साती अंतिम चरण में। शनिदेव की उल्टी चाल विशेष रूप से आपको थोड़ा सावधान रखना होगा। मांस मदिरा बिल्कुल भी मत खाइए। संपत्ति वगैरह से जुड़ा हुआ कोई भी मामला है तो इस समय थोड़ा सा ध्यान रखें, खर्चे बढ़ सकते हैं। वाहन चलाने के समय सावधानी रखें।
बेवजह चोट चपेट लगने की संभावना है। लोग आप पर मिथ्या कलंक लगा सकते हैं, तो इससे भी आपको बचना होगा। दूसरे भाव में शनिदेव के वक्री होने से हालाँकि नुकसान तो है, पर वाणी पर भी कंट्रोल रखना है। और हालाँकि धन के मामलों में लकी हैं, धन आता रहेगा, प्रॉपर्टी के मामलों में भी लाभ है और सरकारी मामलों में भी आपके लिए बढ़िया वक्त है। पर यहाँ पर देखिए धनु वालों, आप सोने की तरह तपाकर आपको कुंदन बनाने वाले हैं और धन से जुड़ी समस्या थोड़ी बहुत रहेगी, लेकिन संयम से काम ले, पिता से मदद मिलेगी। मकर राशि, शनिदेव की साढ़े साती छाती पे चल रही है, मानसिक टेंशन तो है, ऊपर से शनिदेव भी लग्न में बैठे हुए हैं, वहीं पर वक्री हो रहे हैं, जीवन साथी के साथ मतभेद है, तो आप अपनी दिमाग यूज करें, सूझबूझ से चीज़ों को बेहतर करें। और वाहन चलाते हैं तो बहुत सावधानी से चलाइएगा, क्योंकि चोट चपेट ना लग जाए, गिर ना जाए, जैसे योग बनते हैं। अब यहाँ पर लग्न में बैठकर शनिदेव की उल्टी चाल आपको फायदा भी देगा, आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, महत्वाकांक्षाएं बढ़ेंगी, नौकरी व्यापार में तरक्की होगी। और इस समय विवाह के मामले में थोड़ी बहुत विलंब रहेगी, इसके लिए आप आगे से ही माइंड मेकअप करके रखें। वैसे तो आपको थोड़ी बहुत परेशानी तो होगी ही, और चूँकि इस समय किसी से विवाद वगैरह में ना फंस जाए इसका भी ध्यान रखें। जॉब करते हैं तो ऑफिस में परेशानी ना हो, ध्यान रखना है, और नौकरी छोड़ने की गलती ना करें। कुंभ राशि, साढ़े साती अभी तो शुरू हुई है। शनिदेव की उल्टी चाल, आपको बहुत सावधान रहना है और इस समय यात्रा वगैरह में बहुत संभल के रहें, किसी करीबी के साथ संबंध रिश्ते ना बिगड़ जाए इसका ध्यान रखें। इस समय नया व्यापार शुरू करना चाहते हैं तो बहुत सोच समझ कर करें। आपके लव लाइफ, वैवाहिक जीवन में आपको रिश्तों को बेहतर बनाना आपकी जिम्मेवारी होगी, क्योंकि रिश्ते उलझते हुए नजर आएँगे। हालाँकि बारहवें घर में रहने से खर्चे बढ़ाएँगे, धन का नुकसान करेंगे, अनजान व्यक्ति को उधार देने से बचे, लेकिन विदेश से लाभ होगा और पड़ोसियों के साथ संबंध भी खराब होते नजर आएँगे। घर में पिता या बुजुर्ग के स्वास्थ्य की परेशानी आपको समस्या दे सकती है, तो इससे भी आपको बाहर निकलना है और अपनों का ख्याल रखें। देखिए शनिदेव की साढ़े साती का पहला चरण चल रहा है, उल्टी चाल आपके जीवन में संघर्ष बढ़ाएगा, तो कुछ ऐसे चीज़ें होंगी जो आपने कभी सोचा ना था। नए कार्य को करने के पहले बहुत सोच समझ लेना है और नौकरी को बदलने के लिए समय ठीक नहीं है। जो मीन वाले हैं उनके लिए ये वक्त बस ये समझ लें कि आपके पक्ष में है, वक्त का पहिया घूम कर आया है। व्यापारी हैं तो नए अवसर मिलेंगे, आगे बढ़ने के मौके मिलेंगे, समाज में नई पहचान मिलेगी, वैवाहिक जीवन बढ़िया रहेगा, स्वास्थ्य भी ठीक है, माता पिता का साथ मिलेगा और धन की मुश्किलें भी अब समाप्त होती हुई नजर आएँगी। यानी कि वक्री शनि आपके लिए छप्पर फाड़ खुशियां लेकर आया है। और इसके साथ ही आप कार्य क्षेत्र में लाभ की स्थिति आपके लिए बन रही है, तो यहाँ पर।